Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. So आज मंडे है, आज हम दो दिन का current affairs करेंगे, 28 और 29 नवंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उन सभी को कवर करेंगे। तो काफ़ी बड़ी वीडियो हो जाएगी, तो गाइस वीडियो को ज़रूर देखिए क्योंकि सारे ही क्वेश्चन यहाँ पे आपको कवर कराए जाएंगे और इसका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं वीडियो की शुरुआत एक मोटिवेशन कोट से। आज से कि क्या है, success is the sum of small effort repeated. जब आप छोटे-छोटे एफर्ट्स करते हो, उनको बार-बार रिपीट करते हो, तो ही वो आपको एक तरीके के सक्सेस की तरफ आगे बढ़ता है। क्योंकि कहते हैं ना कि आप कोई भी एफर्ट्स कर रहे हो, कोई भी आप स्टेप ले रहे हो, उस स्टेप से आपको पीछे नहीं हटना है, आपको आगे ही बढ़ते चले जाना है, जिससे कि आप सक्सेस के रास्ते पर जल्द ही पहुंच जाएंगे। तो चलिए फिर इसी सक्सेस के साथ शुरू करते हैं वीडियो को। पहला देखो, हम स्टार्टिंग में डे कवर करते हैं और मंथ का एंड है, तो आपको जल्द ही जो Monthly current affairs हैं उनकी वीडियो, उनकी जो वीडियोस हैं वो भी मिल जाएंगी, जहां पर आप अपना और भी अच्छे से रिवीजन कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या है, नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे। देखिए friends, national organ donation day की बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये दिन कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो फ्रेंड्स ये दिन सेलिब्रेट होता है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर को। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो, ministry of health and family welfare, इनके अंडर में नेशनल ऑर्गन और टिश्यू ट्रांसप्लांट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। पहली बार ये 2010 में इसको मनाया गया था। अगर एस्टिमेट लगाया जाए तो इंडिया में 0.65 जो ऑर्गन डोनेशंस हैं पर मिलियन पॉपुलेशन पे जो है, मतलब अगर हम अपनी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग देखें तो सिर्फ 0.65% ऑर्गन ही क्या होते हैं, डोनेट किए जाते हैं इन इंडिया। ओके, तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड, 27 नवंबर को लोगों को इसी चीज़ के बारे में, अ, थोड़ा सा प्रेरित किया जाता है कि मान लीजिए जैसे किसी पर्सन की डेथ हो जाती है तो उसके बाद उसके ऑर्गन्स तो उसके काम में नहीं रहते हैं, तो लोगों को ये प्रेरित करते हैं कि आप ऑर्गन्स को ज़रूरतमंद लोगों को डोनेट ज़रूर करें। तो इसी के साथ आगे देखते हैं। नेक्स्ट डे होता है रेड प्लैनेट डे, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट होता है। अब ये 28 नवंबर को ही क्यों होता है? देखो ये दिन ना, इस दिन क्या हुआ था, मरीनर फोर, मरीनर फोर नासा का देखिए एक, अ, प्रोब है जिसको मार्स पे भेजा गया था इस दिन के तहत। 1964 का टाइम था। किसके द्वारा? जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी के द्वारा। और ये जो स्पेसक्राफ्ट था ये पहला मिशन था जिसको सक्सेसफुली कैप्चर किया गया था, मतलब जिसने सक्सेसफुली कैप्चर किए थे मार्स की क्लोज इमेजेस को। ठीक है फ्रेंड्स, तो ध्यान रखेंगे ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम पर्पज़ से।
हाल फिलहाल के कुछ अगर आपको मैं मिशन बताऊं तो यूएई का जो है अभी हाल ही में होप मिशन था जो कि मार्स के लिए भेजा गया था 2020 में। इसके अलावा देखो चाइना के भी काफ़ी सारे मिशन मार्स के लिए थे, जैसे कि अभी हाल ही में तो तियानवेन गया था और जो कि भेजा गया था, और यूएसए ने एक परसिवरेंस नाम का रोवर भेजा था और इनजेन्यूटी का इनजेन्यूटी नाम से हेलीकॉप्टर भी मार्स पर सेंड किया था। तो ये भी रिसेंट मार्स मिशन है, ये ध्यान रखिएगा, इनमें से कोई सा भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन सी कंट्री के साथ मिलकर इंडिया ने लॉन्च किया है पहला women's involvement in science and engineering research. तो इंडिया ने बताना है कि कौन सी कंट्री के साथ मिलकर इसको किया है। फ्रेंड्स आंसर देखिए हो जाएगा यहाँ पे जर्मनी। ये पहला है। अब देखो इसमें आप समझ ही गए होंगे नाम से, वुमेन्स को, वुमेन साइंटिस्ट जो है उनको सपोर्ट किया जाएगा, उनको एक तरीके से आगे उनकी रिसर्च आगे बढ़ाने के लिए उनको सपोर्ट दिया जाएगा। इसी के लिए ही ये प्रोग्राम को लॉन्च किया है। इस प्रोग्राम को Indo German science and technology centre के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है ताकि वुमेन्स को एनकरेज किया जा सके। अब बात आती है फ्रेंड जर्मनी की। तो जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। जर्मनी में करेंसी है यूरो और जर्मनी का नेशनल स्पोर्ट्स क्या है? फुटबॉल। ये सब आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। एक रिपोर्ट आई है, जो रिपोर्ट दी है देखिए friend State Bank of India ने। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हमें बताना है कि इंडिया की रैंक बतानी in the number of natural disaster since 1900। भाई 1900 से जो नेचुरल डिजास्टर्स हुए हैं उनमें इंडिया की रैंक बतानी है। तो देखिए इन इसमें इंडिया की जो रैंक है वो तीसरे नंबर की है। अगर हम बात करें पहले दूसरे पे कौन है, तो पहले पे यूएसए है, सेकंड पे चाइना है, जहाँ पे नेचुरल डिज़ास्टर्स की जो संख्या है वो सबसे ज़्यादा है। अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो 1900 से लेके 2000 तक इंडिया में 402 डिज़ास्टर्स हुए और वहीं अगर हम 2001 से 21 तक का पीरियड देखें तो जो नेचुरल डिज़ास्टर्स हुए हैं वो 354 हुए हैं। तो इस तरीके से हमें ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा यूएसए में, फिर China and then third number पे कौन है? इंडिया। फ्रेंड ये भी ध्यान रखिएगा, ये जो डिज़ास्टर रिपोर्ट दी गई है ना, इसको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने दी है। ये क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में बन सकता है। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारा, देखिए कौन सा पुलिस स्टेशन है जिसको सिलेक्ट किया गया है best police station in India for 2021, वो भी किसने सिलेक्ट किया है? Ministry of home affairs. तो पुलिस स्टेशन का नाम है सरदार सॉरी सद, हाँ, सदार सदर बाजार पुलिस स्टेशन। सदर बाजार पुलिस स्टेशन जो कि कहाँ पे है? ये दिल्ली में है, जिसको बेस्ट पुलिस स्टेशन सिलेक्ट किया गया है। सेकंड प्लेस पर रहा है उड़ीसा का गंगापुर स्टेशन। थर्ड प्लेस पर रहा है भाटू कलान जो कि कहाँ पे है? हरियाणा में।
देखो ये जो पुलिस स्टेशन सिलेक्ट किए गए ना, ये ये कुछ ना कुछ पैरामीटर के आधार पर सिलेक्ट किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे क्राइम रेट क्या है, इन्वेस्टिगेशन किस तरीके से होता है, डिस्पोजल ऑफ केसेस, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, पब्लिक को किस तरीके से सर्विस डिलीवर करते हैं, इन सभी विशेषताओं के आधार पर इन पुलिस स्टेशन को रैंकिंग दी गई है। जिसपे पहले नंबर पर है सदर बाज़ार पुलिस स्टेशन, जो कि कहाँ पे है, दिल्ली में है। इसके बाद बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पे। A three day long event the Ayurveda Parv 2021। Friends यहाँ पर हमें बताना है कि इसका जो आयोजन है वो किस स्थान पर किया गया है। Correct answer is New Delhi. तो आयुर्वेदा जो पर्व है, जो तीन दिन का इवेंट चला, इसका आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया। एक एग्जीबिशन इसमें लगी जिसमें फोर फोर्टी स्टॉल्स लगी हैं और इसमें कुछ फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। जो आयुष मिनिस्टर है, state minister of state for AYUSH Munjpara Mahendra भाई, उनके द्वारा इस पर्व का पर्व को उद्घाटित किया गया है। ये भी ध्यान रखिएगा कि इसको इनॉग्रेट किसने किया। अब देखो इन्होंने तो इसको इनॉग्रेट किया, ये तो हो गए हमारे minister of state for AYUSH, लेकिन इसके यूनियन मिनिस्टर की बात करते हैं तो जो आयुष मिनिस्ट्री है वो किसके पास है, सर्वानंदा सोनोवाल जी के पास है। तो ये एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा मैं आपको बता देती हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्पज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फ्रेंड्स वेरी इंपॉर्टेंट, कौन सा स्टेट या कौन सा यूटी है जिसने ये डिसीज़न लिया है कि वो सीनियर सिटीजन्स को कहाँ पर करतारपुर साहिब जो कि पाकिस्तान में है वहाँ पर फ्री में उनको ये जो पिलग्रिमेज स्कीम है ये करवाएगा। एक तरीके से वरिष्ठ नागरिकों को पाकिस्तान के करतारपुर साहिब ले जाने का फैसला किया है भाई दिल्ली की सरकार ने। दिल्ली की गवर्नमेंट के द्वारा फैसला लिया गया है और जो पहला बैच होगा श्रद्धालुओं का वो 2022 में, अ, 2022 में इसको रवाना किया जाएगा। हाल ही में देखो अरविंद केजरीवाल ने रिसेंटली जो है तमिलनाडु, तमिलनाडु में जो वेलंकी चर्च है वहाँ पर भी मुफ्त तीर्थ यात्रा के तहत जो तीर्थ स्थल है उनको अपनी सूची में जोड़ा था। तो एक तरीके से क्या हो, क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए कि जो तीर्थालु हैं, श्रद्धालु हैं, उनको मुफ्त में जगह-जगह जो, अ, पिलग्रिमेज, अ, जगहें हैं, जो तीर्थ यात्रा की जगहें हैं, वहाँ पे उनको ले जाने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। इसी में 2018 में दिल्ली की सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना को भी शुरू किया गया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा अभी हाल ही में कौन सी जगह है जहाँ पे लेके जाने की बात करिए, पाकिस्तान के करतारपुर साहिब में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए फ्रेंड्स क्या बोला है, first time in India in which state hybrid E V T O L drone जिसको डिप्लॉय किया गया है ताकि वो क्या करेगा, मेडिसिन को डिलीवरी करेगा रिमोट एरियाज में। ठीक है, तो पहली बार ऐसा हुआ है कि इस ड्रोन को तैनात किया गया है। बताना है कि ड्रोन कहाँ पर तैनात किया गया है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आंसर देखिए हो जाएगा हमारा मेघालय। तो फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे मेघालय स्टेट में इसको तैनात किया जाएगा इस ड्रोन को। ये पहला मेडिसिन डिलीवरी ड्रोन रहेगा वाया हाइब्रिड ई वीटॉल ड्रोन, जो कि मेघालय में फ्रॉम नोंगस्टोन टू माइवीत ये डिस्टेंस रहेगी 25 किलोमीटर की, जिसको 25 मिनट से भी कम समय में इसको क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं। तो इससे मेडिसिन वगैरह डिलीवरी करना बहुत जो है आसान हो जाएगा। देखो पहले एक और क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, फिर मेघालय के बारे में जानेंगे। क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस राज्य में तीन दिवसीय चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया? तो यहाँ पे देखिए आंसर जो होगा वो मेघालय हो जाएगा। तो मेघालय के सीएम कॉनराड के संगमा ने और साथ ही साथ में जो जापान के एम्बेसडर ऑफ जापान जो कि इंडिया में है सतोशी सुजुकी, इन दोनों के द्वारा ही वार्ड्स लेक पर इस फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। ये जो फेस्टिवल है वो कोइंसाइड करेगा with the blooming of pink cherry blossom flowers. तो बहुत प्यारे से जो फ्लावर्स होते हैं एक तरीके से पूरे सेलिब्रेट किया जाता है बहुत अच्छे तरीके से। अब ये भी सेलिब्रेट कहाँ होता है, मेघालय में। तो बात आती है देखिए फ्रेंड्स मेघालय की, तो यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हैं, ये है मेघालय स्टेट। मेघालय के सीएम कौन है, कोनराड संगमा, और मेघालय में जो गवर्नर हैं वो हैं सत्यपाल मलिक। अच्छा फ्रेंड्स एक और चीज़ ध्यान रखिएगा मेघालय स्टेट से, जो मेघालय स्टेट फॉर्म हुआ था वो हुआ था 21 जनवरी 1972 को। असम के दो डिस्ट्रिक्ट थे जिनको काफ करके यानी जिनको काट कर बना था मेघालय स्टेट। पहले ये पूरा असम ये इस तरीके से ही था, लेकिन असम के ये जो डिस्ट्रिक्ट है इनको हटाकर मेघालय स्टेट को बनाया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे इसके बारे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विच स्टेट जिन्होंने अनाउंसमेंट करा है to launch the street project in select spot in seven district. तो भाई कुछ चुनिंदा स्थानों पे इस स्ट्रीट परियोजना को शुरू करने की घोषणा करी है केरल की सरकार ने। अब बात करते हैं यहाँ पे हम इसके बारे में। अब देखो इस योजना से क्या होगा, इस योजना में विजिटर्स जो आगंतुकों हैं जो आते हैं, विजिटर्स घूमने के लिए आते हैं, वो यहाँ के डाइवर्सिटी को अनुभव कर सकते हैं। जो यहाँ प्रसाद होगा इन स्थानों में उसकी विविधता का अनुभव करने में उनको मदद मिलेगा। स्ट्रेट की फुल फॉर्म क्या है देखिए, sustainable, tangible, responsible, experiential ethnic tourism hubs. तो इसकी फुल फॉर्म में से आपको ये जो वर्ड्स की फुल फॉर्म है ना, ये पूछ सकते हैं कि स्ट्रीट में आर का क्या मतलब है, तो आर का मतलब हो गया रिस्पॉन्सिबल। तो इस तरीके से ये आप कंप्लीटली ज़रूर ध्यान रखें। बात आती है फ्रेंड्स देखिए केरल की, तो केरल की सरकार ने अभी देखो हाल ही में होम्योपैथिक मेडिसिन की डिस्ट्रीब्यूशन की जो फैसिलिटी है वो शुरू करी थी बच्चों में, ठीक है। इसके अलावा देखो केरल में जो स्टेट एनिमल है वो इंडियन एलिफेंट है, स्टेट बर्ड है ग्रेट हॉर्नबिल। यहाँ पे नेशनल पार्क की बात करते हैं तो अनाईमुड़ी नेशनल अनाई Anamudi Shola national park, Eravikulam national park है, माथीकेट्टन शोला Pambadum, Periyar and Silent Valley. यहाँ आप देख सकते हो ये है केरल की लोकेशन, जिसके इधर आपको ये पूरा अरेबियन ओशन मिलेगा और नीचे मिलेगा आपको इंडियन ओशियन। सो मैप आप लोग को ज़रूर याद होना चाहिए, एटलीस्ट आपको इंडिया का मैप तो पूरा ही याद होना चाहिए। इसके बाद है देखिए फ्रेंड, रामपथ यात्रा एक्सप्रेस जो कनेक्ट करेगा कौन से शहर को अयोध्या के साथ। तो इसको जोड़ने वाली एक ट्रेन है, इसको हरी झंडी दिखाई गई है अभी। अब यही बताना है कि किस शहर को ये अयोध्या से जोड़ेगा। तो फ्रेंड आंसर हो, हो जाएगा यहाँ पे पुणे। तो जो रामपथ यात्रा एक्सप्रेस है ये पुणे को अयोध्या के साथ कनेक्ट करेगा और इससे देखो जो टूरिज्म है वो यहाँ पे बढ़ेगा। तो इसी उद्देश्य के साथ कि जो तीर्थ यात्रा टूरिज्म हो गया, पिलग्रिमेज टूरिज्म है, उसको प्रमोट करने के लिए इसको जो है वो रवाना किया गया है। ये जो ट्रेन है ये टूर करेगी सिक्स पिलग्रिम डेस्टिनेशंस को, जो कि एसोसिएट होंगे सारे लॉर्ड राम से, जैसे नंदीग्राम और Shringarpur, Varanasi, Prayagraj, Chitrakoot and Ayodhya. Full package जो कि चार्ज करेगा 14,490, जिसमें breakfast, lunch, dinner, stays, transport and a guide ये सभी इंक्लूड रहेगा। तो ये पूरा का पूरा पैकेज आपको इतने रुपए में मिल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड ये भी ध्यान रखिएगा कि पुणे से किसको कनेक्ट करेगा, ये अयोध्या को कनेक्ट करेगा। अभी देखो हाल ही में अगर आपको याद हो कि जो भारत गौरव ट्रेन्स हैं, अब मैंने आपको बताया था कि अश्विनी वैष्णव जो कि जिनके पास मिनिस्ट्री ऑफ Railway है, उन्होंने भारत गौरव ट्रेन्स को लॉन्च किया, जो कि थीम बेस्ड ट्रेन रहेंगी बिल्कुल। ये भी आप हाल ही में ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा स्टेट है जिसने ऑर्गेनाइज किया है इंटरनेशनल टूरिज्म मार्ट 2021? तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो गया नागालैंड। तो नागालैंड में इंटरनेशनल टूरिज्म मार्ट का आयोजन किया गया है। ये जो इवेंट है ये डोमेस्टिक और जो इंटरनेशनल मार्केट है उसको पूर्वोत्तर क्षेत्र की पर्यटन क्षमता को उजागर करेगा कि वहाँ का जो टूरिज्म है वो बढ़े, है ना, वो हाईलाइट हो। और इसमें देखो जो एक भारत श्रेष्ठ भारत जो चीज़ चल रही है उसके अध्ययन के दौरान एक तरीके से देश भर के जो छात्र हैं वो इसमें शामिल भी होंगे। सो फ्रेंड ध्यान रखिएगा ये जो इंटरनेशनल टूरिज्म मार्ट है इसको कहाँ पे इसका आयोजन किया गया है, इसका आयोजन नागालैंड में किया गया। नागालैंड की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है छोटा सा नागालैंड, जिसके सीएम है नेफ्यू रियो, गवर्नर है जगदीश मुखी। हॉर्नबिल फेस्टिवल ये बहुत पूछा जाता है नागालैंड से, और मोआत्सु मोंग फेस्टिवल भी यहाँ पर मनाया जाता है। इम्पॉर्टेंट नेशनल पार्क है इटांगी इंटांगी नेशनल पार्क, ये आपको ध्यान रखना है नागालैंड से।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इन विच स्टेट वर्ल्ड का tallest bridge pier, bridge pier का मतलब होता है पुल घाट, विश्व का सबसे ऊंचा पुल घाट किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा यहाँ पे Manipur. Very very important question, ठीक है। ये सबसे ऊंचा पुल नहीं है, सबसे ऊंचा पुल घाट है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये वर्ल्ड का सबसे ऊंचा होगा। इससे पहले जो ये रिकॉर्ड है ये है यूरोप के। भाई यूरोप में, यूरोप में मॉन्टेनेग्रो के जो माला रिजे का वॉयक्ट है उससे भी ये ऊंचा रहेगा, उससे भी ये उसको रिकॉर्ड को भी ये ब्रेक करेगा। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे ये मणिपुर स्टेट में इसको बनाया जा रहा है। इसके बाद है क्वेश्चन, विच स्टेट जिसने अप्रूव किया है the proposal to create cyber tehsil. भाई साइबर तहसील बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी कौन से स्टेट ने दी है? फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा यहाँ पे मध्य प्रदेश। अच्छा, मध्य प्रदेश की हाल ही की कुछ स्कीम मैं आपको बता देती हूँ। जैसे अभी हाल ही में यहाँ पर मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना को शुरू किया गया था, यहाँ पे नाइट सफारी को शुरू किया गया। इसके अलावा मध्य प्रदेश में लॉन्च पैड स्कीम को भी शुरू किया। मध्य प्रदेश की सरकार ने जो है वो चिन्नौर राइस को जीआई टैग दिया। मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना को शुरू किया। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने मध्य प्रदेश में जो रानी कमलापति Railway स्टेशन है उसको, उसके रीडेवलपमेंट का उसका उद्घाटन किया है, ठीक है। तो ये कुछ मध्य प्रदेश से अभी हाल फिलहाल की योजनाएं हैं, इसको ध्यान रखिएगा। अब ये जो साइबर तहसील है इसको क्रिएट करने की इंफॉर्मेशन दी गई वहाँ के state home minister Narottam Mishra के द्वारा। अब इन साइबर तहसील की वजह से क्या होगा, जो म्यूटेशन प्रोसेस है, म्यूटेशन प्रक्रिया है वो आसान हो जाएगी और राज्य में लोग कहीं भी लोग इसका लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि साइबर चीज़ें सारी चीज़ें ऑनलाइन हो जाएंगी। तो ऐसा नहीं होगा कि लोगों को किसी एक प्लेस पर ही जाना पड़ेगा, वो कहीं भी स्टेट में उस चीज़ का बेनिफिट ले सकते हैं। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हु अमंग द फॉलोइंग जिसने रिसीव किया है यूएसए का prestigious national book award for fiction. ये भी ध्यान रखिएगा कि फिक्शन में इनको ये जो प्राइज़ है वो मिला है। फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा जेसन मोट। अब देखो ये नेशनल बुक अवार्ड है तो इनके नोवेल के लिए इनको प्राइज़ मिला है। नोवेल का नाम है हेल ऑफ अ बुक। ये भी इम्पॉर्टेंट है आप लोगों से, इनका नाम देखिए, इनका नोवेल का नाम भी पूछ सकते हैं। अब ये तो बात हुई थी फिक्शन में। एक, एक कैटेगरी होती है नॉन फिक्शन। नॉन फिक्शन में जो ये प्राइज़ मिला है ये दिया गया है टिया माइल्स को और इनका नोवेल है all that she carried, the journey of Ashley Sack, a black family keepsake. थोड़ा सा आप ध्यान रख लो, इतना ध्यान रख लो, ऑल दैट शी कैरीड. तो इस नोवेल के लिए उनको नॉन फिक्शन कैटेगरी में ये प्राइज़ दिया गया है। तो अलग-अलग कैटेगरी में प्राइज़ मिला है। जैसे अगर हम बात करें यंग पीपल्स लिटरेचर में मिला है मलिंडा लो को, उनकी book last night at the Telegraph Club के लिए।
पोइट्री में मिला है मार्टिन एस्पेडा को फ्लोटर्स के लिए। बेस्ट ट्रांसलेशन में मिला है अनीसा अब्बास हिगिंस को विंटर इन शोकचो के लिए। तो ये अलग अलग कैटेगरी में मैंने आपको लिस्ट दे दी है, आप सारे ही याद रखिएगा क्योंकि इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स क्या है, who has become the first Indian जिनको एक तरीके से टाइटल दिया गया, ऑनरी टाइटल दिया गया है नाइट ऑफ पैरेट गुल गुल्फा का, जो कि इटली का बहुत ही ऑनरी टाइटल है, ठीक है। और ये टाइटल पाने वाले पहले भारतीय बने हैं सोहन रॉय। सोहन रॉय केरला से एंटरप्रेन्योर हैं जिनको ये टाइटल दिया गया है। ये टाइटल उनको दिया गया उनके जो बिजनेस है, जो भी उन मूवीज़ में उनके ह्यूमैनिटेरियन और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन को लेके जो वो प्रयास करती हैं, उन प्रयासों के लिए उनको ये दिया गया है। और ये अवार्ड फ्लोरेंस में जो है वो उनको प्रोवाइड किया गया है। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे, सोहन रॉय पहले भारतीय हैं जिनको ये सम्मान दिया गया। इसके बाद है, इनमें से कौन सी बुक है जिसने जीता है first book award fiction at Tata literature live literary award. तो इनमें से जो बुक है जिसको ये प्राइज़ मिला है वो बुक है a death in Shonagachhi. A death in Shonagachhi ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है ये आप लोगों से पूछ सकते हैं। ये बुक लिखी है रिजुला दास ने। तो रिजुला दास की आप देख सकते हैं फोटो है इनकी और ये है उनकी बुक। इसको ये प्राइज़ जो है दिया गया है Tata literature live literary award में उनको ये प्राइज़ दिया गया है। इसी में कुछ अलग-अलग कैटेगरी है फ्रेंड, ये तो आपने देख लिया रिजुला दास को पहला बुक अवार्ड मिला है फिक्शन में। वहीं बात करते हैं book of the year award fiction category में किसे मिला है, अशोका असूत्र, और ये बुक लिखी है इरविन एलन सेली ने। तो जितने क्वेश्चन आज मैं आपको बता रही हूँ ना, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए first book award non fiction category में कविता अय्यर की बुक है लैंडस्केप ऑफ लॉस। इसी में बात करते हैं book of the year award non fiction category में, अभी हमने फिक्शन में पढ़ा था। तो ये है बॉर्न अ मुस्लिम, ये बुक का नेम है और इसके ऑथर हैं Ghazala Wahab. Business book of the year का अवार्ड मिला है pandemonium the great Indian banking tragedy, और ये लिखी है तमल बांद्योपाध्याय के द्वारा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सारे कैटेगरी में ध्यान रखो, non fiction, fiction, book of the year में भी एक नॉन फिक्शन कैटेगरी है, फिक्शन कैटेगरी है, तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एशियन पैरालंपिक कमेटी ने अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई ताशकंद उज्बेकिस्तान में जो अगले एशियन यूथ पैरा गेम्स होंगे वो होंगे, लेकिन हमें बताना है कि ये जो गेम है वो कौन से ईयर में होंगे। तो ये जो ताशकंद में गेम होंगे ये 2025 में होगा इसका वेन्यू।
अभी वाला जो वेन्यू है 2021 का वो कहाँ पे है? बहरीन में है। 2021 का जो एडिशन है। अगर बात करते हैं एशियन यूथ पैरा गेम्स की तो इसकी शुरुआत 2009 में हुई थी। पहला इसका जो है वो जापान के टोक्यो में हुआ था, फिर 2013 में हुई ये गेम कुआलालंपुर में, फिर 2017 में दुबई में हुए, 2021 में बहरीन में होंगे और 2025 में ताशकंद में ये जो गेम है वो कराए जाएंगे। ठीक है, तो वेन्यूज़ इंपॉर्टेंट होते हैं एग्ज़ाम के लिए। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे क्वेश्चंस। अब हम रिवाइज करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कौन से देश की Shaheen first A surface to air surface ballistic missile का परीक्षण किया है? तो पाकिस्तान ने किया। इसके बाद फ्रेंड्स क्वेश्चन है कि इंडियन एयरफोर्स ने टू मिराज 200 फाइटर एयरक्राफ्ट को रिसीव किया है कहाँ से? फ्रांस से। नेक्स्ट है इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम, इसको इनॉग्रेट किसने किया है? अश्विनी वैष्णव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया का पहला privately built cryogenic rocket engine का नाम क्या है? तो इसका नेम है धवन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने इंडिया का पहला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है जो कि रिसाइकिल्ड पीवी प्लास्टिक से बना है? तो ये लॉन्च किया है एचएसबीसी इंडिया ने। नेक्स्ट इज इंडिया की रैंक बतानी है हेल्थ टेक इन्वेस्टमेंट में, तो इंडिया की जो रैंक है वो इसमें है चौथे नंबर की, पहले नंबर पे है यूएसए, सेकंड नंबर पे है फ्रेंड चाइना और थर्ड नंबर पे है यूके। इंडिया आता है फोर्थ नंबर पे। इसके बाद है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया ट्वेंटीथ एडिशन ऑफ कनेक्ट 2021, इसको चेन्नई में इसको, इस, इसका जो है वो आयोजन किया गया। नीति आयोग की पॉवर्टी इंडेक्स के अनुसार जो बिहार है वो सबसे पुअरेस्ट स्टेट की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट है contested land India China in the boundary dispute, ये बुक लिखी है मरूफ रज़ा ने। कौन सी टीम ने national T twenty cricket tournament जीता है फॉर द ब्लाइंड? ये जीता है आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश ने इसमें कर्नाटका को हराकर ये टाइटल अपने नाम किया। सोलहवें इंडियन कौन बने हैं, बैटर कौन बने हैं जिन्होंने टेस्ट डेब्यू में अपना हंड्रेड बनाया है? आंसर इज श्रेयस अय्यर। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे क्वेश्चंस। सैटरडे आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था फ्रेंड्स कि किसने इनॉग्रेट किया है पहला international conference on hydrogen energy? तो फ्रेंड भगवंत खुबा के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया था। और प्रेसिडेंट के ऊपर जो इम्पीचमेंट लगता है, महाभियोग लगता है, इसका संबंध आर्टिकल 61 में है। तो अमित कुमार, स्वप्निल भदानी एंड यश दत्त, आज आप लोगों का कमेंट है, बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स। आज के आपके क्वेश्चंस देखिए, आज बुक एंड ऑथर से क्वेश्चन है। तो पहली बुक है द स्ट्रगल विद इन, ये बुक किसने लिखी?
सेकंड है द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन, ये बुक किस ऑथर के द्वारा लिखी गई। तो फ्रेंड आशा करती हूँ कि आज के जितने क्वेश्चंस थे वो आप सभी को समझ आ गए होंगे। एंड जो भी देखिए मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको बताई है, जैसे अवार्ड्स में मैंने आपको बताया है कुछ अलग कैटेगरी में भी, तो वो कैटेगरी वाइज भी आप लोग ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि कैटेगरी वाइज वहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं। कल आप लोगों से मुलाकात होगी। खुश रहें, पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें। Thank you so much for watching this video.